अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति पर लटकी तलवार, जानिए कि क्यों 80 फीसदी शिक्षक हो जाएंगे बाहर। स्कूल शिक्षा मंत्री ने ऐसा क्या बयान दे दिया जिससे प्रदर्शन और उग्र हो सकता है। नमस्कार, मैं हूं रीनू यादव और आप देख रहे हैं News18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश में पिछले 18 सालों से लगातार अतिथि शिक्षक बनकर काम कर रहे हैं उन आ, सर, आ, कर्मचारियों की जिन्होंने लगातार अपनी मांग रखी सरकार के सामने कि उनको नियमित किया जाए, लेकिन नियमितीकरण की मांग करने के बजाय अब 80% शिक्षकों को निकालने की तैयारी चल रही है। ऐसा क्यों हो रहा है वो भी आपको बता दें। दरअसल हाल ही में आज ही एक बयान सामने आया स्कूल शिक्षा मंत्री राव Uday Pratap Singh का, जिसमें उनका ये कहना है कि अतिथि बनकर आए थे तो घर में कब्जा करेंगे क्या?
किसने अतिथि शिक्षक नियमितीकरण किया? उनका नाम क्या है उनका? अतिथि। आप हमारे यहाँ मेहमान बन के आओगे तो घर पे कब्जा करोगे क्या? मेरा आपसे आग्रह ये है कि माननीय जो हमारे अतिथि शिक्षक हैं उनको शिक्षण व्यवस्था में जहां पर जो जहां पर गैप है, जहां शिक्षक कम है, वहां उनको लगाया जाता है। अभी पिछले दिनों वो आए थे, हम लोग उनके साथ बैठक की थी और उनके जो दो तीन विषय हैं महत्वपूर्ण विषय, उनको हम लोग उन पर काम कर रहे हैं, कार्रवाई कर रहे हैं। और हमारी कोशिश होगी कोई अतिथि शिक्षक लगता है तो उससे पूरा एकेडमिक सेशन उससे काम कराया जाए कि वो भी हमारे एक बेरोजगार नौजवान है और उसके हितों की रक्षा सर्वोच्च प्राथमिकता हमारी है, क्योंकि हमारे स्कूलों के संचालन में अतिथि शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका है। और जब विभाग ये मानता है कि अतिथि शिक्षक हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए उसको भी चिंता नहीं करना चाहिए।
यानी कि अगर मेहमान बनकर आए हैं तो मेहमान ही बनकर रहेंगे और चले जाएंगे, घर पर कब्जा नहीं करेंगे। यानी कि नियमितीकरण की जो मांग लगातार अतिथि शिक्षक कर रहे हैं, उन्हें अब लग नहीं रहा है कि एक बार फिर से उनको नियमित किया जाने का सरकार सोच भी रही है। हाल ही में एक महत्वपूर्ण बैठक के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहुंचे हुए थे और उस दौरान जब उनसे सवाल किया गया था शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर, नियमितीकरण की मांग को लेकर, तो उनका ये कहना था कि शिक्षकों के हक में हम कुछ बहुत बेहतर सोच रहे हैं, कुछ बेहतर रास्ता निकालने की सोच रहे हैं। और तब से आस बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, हो सकता था कि जल्द ही इन्हें नियमित किया जाए, लेकिन एक बार फिर से इनके नियुक्तिकरण पर तलवार लटकती हुई नजर आ रही है। दरअसल कहा यह जा रहा है कि जो अतिथि शिक्षक हैं, एक बड़ी जिम्मेदारी तो है ही, लेकिन जिस तरीके से जो स्कूल के रिजल्ट खराब आए हैं, दस दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट तीस प्रतिशत से अगर कम आता है तो शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर तलवार लटकती हुई नजर आएगी। यानी कि बहुत सारे शिक्षक ऐसे होंगे जिन्हें हटा दिया जाएगा और ये पूरी प्रक्रिया होगी अतिशेष के तहत। यानी कि जो अतिशेष का नया दांव खेला जा रहा है उसमें कुछ ही शिक्षक जो कि बेहतर परफॉर्म कर पा रहे हैं उन्हें ही रखा जाएगा और बाकी शिक्षकों को बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। और हाल ही में जो शिक्षक संघ है उनका ये कहना है, शंभू नाम है इनका, अतिथि शिक्षक संघ अतिशेष शिक्षकों की वजह से 80 फीसदी से ज्यादा शिक्षक इसी सत्र में बेरोजगार हो जाएंगे। और उनका ये भी कहना है कि 10वीं 12वीं के परिणाम अच्छा नहीं आने के कारण उन्हें जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। हाल ही में 20 से 22 शिक्षकों ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली और अब ये और ज़्यादा मजबूर कर रहे हैं जो अतिथि शिक्षक हैं उनको कि वो ऐसा कोई कदम उठाएं जिससे उनकी परेशानी और बढ़ जाए, उनके परिवार की परेशानी बढ़ जाए। आप देखेंगे कि अतिथि शिक्षकों ने कई तरीके से विरोध प्रदर्शन किया और पिछले कुछ सालों में हमने देखा है सरकारें आई गई लेकिन इनकी मांगे जस की तस बनी रही। अनियमित कर्मचारी नियमितीकरण की मांग को लेकर लगातार सड़कों पर रहे, आश्वासन दिया गया, हर बार आश्वासन के बाद वो फिर काम पर वापस लौटे। और अब एक अतिशेष शिक्षकों की नियुक्ति का एक नया नया फॉर्मूला लाया गया है, जिसको लेकर अतिथि शिक्षकों का कहना है कि उन्हें ठगा हुआ महसूस हो रहा है, क्योंकि पहले तो उन्होंने बहुत काम किया और उसके बाद जब उन्हें नियमित करने की बात आती है तो एक नया फॉर्मूला ला दिया गया कि अतिशय शिक्षक यानी कि जिनका परफॉर्म अच्छा होगा उन्हें ही रखा जाएगा, बाकी शिक्षकों को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। और इसमें बहुत सारे शिक्षक ऐसे हैं जो कि 40 से 45 साल की उम्र में अब बेरोजगार हो जाएंगे और उनके सामने ऐसा कोई रास्ता भी नहीं कि आगे बेरोज जीवन यापन के लिए किस तरीके का रोजगार खोजेंगे। तो ये तमाम जो तकलीफें शिक्षकों को झेलनी पड़ रही हैं, उसके बाद एक नया बयान हाल ही में स्कूल शिक्षा मंत्री राव Uday Pratap Singh का आता है कि जो अतिथि शिक्षक हैं वो अतिथि ही रहेंगे, घर में कब्जा नहीं करेंगे। और इस बयान के बाद से जो प्रदर्शन है और ज्यादा उग्र होता जा रहा है और इस उग्र हो रहे प्रदर्शन के पीछे अब क्या कुछ होने वाला है, किस तरीके से सरकार नया रास्ता निकालेगी या फिर ये ठान चुकी है सरकार कि अब इनको नियमित नहीं किया जाएगा, अतिशय शिक्षक के तौर पर ये काम करेंगे और या फिर ये कोई दूसरा रास्ता भी खोज सकते हैं और बाकी शिक्षकों को बाहर का रास्ता दिखाने की तैयारी सरकार कर रही है, ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा समझा जा रहा है। और अतिथि शिक्षक बहुत ज्यादा नाराज हैं, लगातार तेज प्रदर्शन की चेतावनी दी गई है, उग्र प्रदर्शन की चेतावनी दी गई है। 5 सितंबर यानी कि शिक्षक दिवस के दिन से इनका प्रदर्शन लगातार सड़कों पर देखा जा रहा है। और बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए नेटवर्क 18। नमस्कार।